नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आप सभी को अपने इस वीडियो में। दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। देखिए, मैं यहाँ पर घूमने के लिए आया हूँ, खासकर औषधि दवा की जानकारी के लिए। ये देखिए, ये मैं कुछ फलियाँ दिखाऊँगा आपको, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा काम की होंगी और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। देखिए, इस समय इस औषधि पेड़ की जो पत्तियाँ हैं वो झड़ चुकी हैं, पतझड़ इसका ख़त्म हो चुका है और इसमें इसकी अब फलियाँ लग गई हैं और वो भी चिटकना शुरू हो गई हैं, यानी कि इसके बीज निकलना शुरू हो गए हैं। देखिए दोस्तों, मैं दिखा देता हूँ, बता देता हूँ कि ये किसका पेड़ है। दोस्तों, इस औषधि पेड़ को इंद्रजौ के नाम से जानते हैं, पहचानते हैं। इंद्रजौ इंद्रजौ आयुर्वेद में एक बहुत ही महत्वपूर्ण औषधि है, जिसका प्रयोग करके जिनको पेट दर्द होता है उसमें भी आपको काम में इसको ला सकते हैं। पेट दर्द हो, बदन दर्द हो, या फिर बवासीर की शिकायत है, पेचिश है, दस्त है, आपको धातु रोग पड़ता है, या फिर किसी को गांठ हो गई है शरीर में, पथरी हो गई है, या फिर और भी कोई समस्या है, टॉन्सिल, थायराइड, आज की अगर समस्या है तब इंद्रजौ का प्रयोग किया जाता है। ये देखिए, इसके अंदर ये औषधि, ये इसके अंदर ये आप निकालेंगे ना तो इस तरीके से देखिए, इसमें रुई भी निकलती है साथ में, और रुई के साथ साथ इसके बीज भी होते हैं। देखिएगा, मैं दिखा देता हूँ। दोस्तों, इस औषधि को कैसे प्रयोग करेंगे, कैसे इसका उपयोग करेंगे वो बता देता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। जिनको पेचिश पड़ती है, बहुत पुरानी पेचिश है, दस्त भी लगते हैं, जिसमें पेचिश के साथ साथ खून आता हो या दस्त के साथ साथ खून आता हो, तो ऐसी अगर समस्या है या पेट दर्द होता है, अगर ऐसी समस्या है तो एक औषधि नुस्खा बता देता हूँ जो बहुत ज़्यादा लाभकारी होगा। तो आप ये जो इन फलों के साथ जो इसके बीज हैं, ये इन बीजों को इकट्ठा कर ले, इसे इंद्रजौ के नाम से जानते हैं, पहचानते हैं इंद्रजौ। इसको आप ले करके ले लें आप इसको 50 ग्राम, और बेलगूदा जिसे बेलपत कहते हैं, उसका जो फल होता है, अंदर का जो गिजारा होता है, तो बेलगूदा ले लें आप 20 ग्राम, और सौंफ, जीरा, अजवाइन ये भून करके ले लें 10-10 ग्राम। इन सभी को लेकर के चूरन तैयार करें और बस ठंडे पानी के साथ सुबह और शाम आप इसको सेवन करना है। तो जिनको पेट दर्द होता है, जिनको पेचिश होता है खूनी, या फिर आपको पेचिश खून आता है या दस्त लगते हैं खूनी, या वैसे ही नॉर्मल पेचिश आता है, दस्त आता है, तो उसके लिए ज़बरदस्त है ये इंद्रजौ। इतना ही नहीं दोस्तों, अगर धात की समस्या है तो धात रोग में आप इंद्रजौ की ये बीज ले लें। कभी-कभी बीज के मौसम नहीं होता तो इसकी छाल का प्रयोग कर सकते हैं। ये सभी पेड़ इंद्रजौ के लगे हुए हैं, तो छाल इसको आप प्रयोग करें।
आपको धातु रोग में करना क्या है, शीशम की छाल लेना है दस ग्राम, इंद्रजौ लेना है आपको बीस ग्राम, और साथ में गिलोय जिसे गुरुच बोला जाता है, अमृता बोला जाता है, उसको लेना है आपको दस ग्राम। इन तीनों औषधियों को लेकर के कूट पीस करके चूरन तैयार करना। जिन्हें धात पड़ती है, धात के कारण जो कमर दर्द होता है, जो अगर कोई समस्या है तो ऐसे में आप चूरन दूध के साथ प्रयोग करें एक एक चम्मच, तो ऐसे में ज़बरदस्त काम करता, बहुत ही बहुत ही पावरफुल औषधि, बहुत ही दिव्य मानी जाती है। तो धात रोग में अच्छा काम करता है। जिनको गांठ हो गई है, गांठ की शिकायत अक्सर आम होती है, जैसे कि स्तन में गांठ हो जाती है, गले में गांठ हो जाती है, या फिर किसी किसी को कमर में, पीठ में, पेट में गांठ हो जाती है। तो ऐसी गांठ को घोलने के लिए किसी किसी को लीवर में गांठ हो जाती है, लीवर सिरोसिस, यकृत में गांठ होती है, तो ऐसी समस्या को दूर करने के लिए आपको करना क्या होगा, इंद्रजौ की ताज़ी छाल लेनी है। ये जो छाल देख रहे हैं ये इंद्रजौ की है। तो आपको इंद्रजौ की छाल कम से कम लेनी है सौ ग्राम, और साथ में लेना है आपको कचनार की छाल सौ ग्राम, हल्दी लेना है पचास ग्राम, और कुटकी चिरायता लेना है दस दस ग्राम। इन सभी औषधियों को लेकर के आपको मोटा मोटा कूट करके चूरन बना लेना। उस चूरन को अगर आप प्रयोग करते हैं सुबह शाम उबाल उबाल करके, तो ये आपकी गांठ को घोल देता है। कैसी भी गांठ है जो बार बार फोड़ा बनता है, गांठ होती है, बवासीर होती है, ऐसे में बहुत ज़बरदस्त काम करता है ये इंद्रजौ। दोस्तों याद रखिएगा, इस औषधि पेड़ का नाम और इसका काम मैंने आपको बता दिया। एड़ी से लेकर चोटी तक बहुत ही अच्छे गुण हैं इसके इंद्रजौ के। अभी देखो पतझड़ हो चुका है, लेकिन सभी में इसके फल लगे हुए हैं। तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और हाँ वीडियो को लाइक कर दें, और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।